दोस्तो बिग बॉस सेजन 16 के लाइफ फीड में इस समय घर के अंदर अब्दूरोजिक और सुम्बल तोकिर खान के बीच में काफी प्यार भरी बॉंटिंग देखने को मिल रही है हालांकि ये दोनों ही कंटेस्टेंट गर के अंदर सबसे छोटे हैं और इन दोनों से बात करने में किसी को कोई भी एतराज नहीं है दोनों ने किसी से अबी तक कोई दुस्मनी मॉल नहीं ली है जिसके चलते ये अभी तक सबसे अच्छे कंटेस्टेंट बने हुए हैं और इनको फैंस के द्वारा भी सबसे जड़ा पसंद गिया जाता है हाली में दोस्तों बिग बॉस के लाइफ वीड में अब्दू रोजिक और सुम्बूल तोकिर बात करते हुए दिखाए दिये जहां पर सुम्बूल ने अब्दू को कहा कि मैं तुमारे लिए कभी चीकन और पूरी बनाऊंगी तब तुम खाना मुझे बहुत अच्छा बनाना आता है लेकिन यहां पर अब्दू ने स्पेसल डिमांड रख दी है और कहा कि मुझे तो फिस अच्छी लगती है कि आप मेरे लिए कभी फिश बनाएंगे यह सुनकर सुम्बूल ने कहा कि मुझे फिस बनानी तो आती है लेकिन मेरे पापा मुझसे भी अच्छी बनाते है हालां कि सुम्बूल को फिश खाने से ऐलर्जी है जैसा कि वो बता रहे हैं लेकिन इसके बावजुद उन्होंने अब्दूल के लिए कहा है कि जब भी फिश वगरा आएगी तो वो अब्दू के लिए जरूर ऐसी चीज बना कर देंगे कि वो अंगुलियां चारते रहे जाएंगे जिसे सुनकर अब्दू भी खुशी से जूम उठे है खुल मिला कर कहा जाए तो इस समय बिग बॉस के लाइफ फीड में गर के अंदर ये दोनों के बीच में काफी अच्छी दोस्ती हो चुकी है और दोनों की बॉंडिंग वाक तक मोंचे जब सब्सक्राइब